Welcome guys, welcome back to your own channel options guide. तो स्वागत है आपका एक और शानदार डेली मार्केट्स वीडियो में। एंड क्या गजब की रैली आज फिर से देखने को मिली है मार्केट में। ओवरऑल हमने डिटेल में यही डिस्कस किया था वीकेंड्स पे निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों ही जगह कि मार्केट में बुलिश सिनेरियो बन रहा है। बैंक निफ्टी में हमने आपको एक ट्रेंड लाइन भी बताई थी, समझाया था कि पैटर्न क्यों बुलिश है। मार्केट में continuous higher lows and higher highs बन रहे हैं, ये एक बुलिश पैटर्न है, ये एक स्ट्रेंथ दिखाता है मार्केट में। और एग्जैक्टली देखो आज बहुत अच्छा बुल रन देखने को मिला। निफ्टी में भी हमने आज फिर एक न्यू हाई बनाया। रिसेंटली हम 19850 ना टेस्ट कर रहे थे ना ब्रेक कर रहे थे, आज उसका ब्रेकआउट मिला। बहुत ही अच्छी रैली हमें निफ्टी में भी देखने को मिली। और सारी चीजें ना हम बहुत ही लॉजिकली रीजन और रिसर्च के साथ डिस्कस करते हैं, हम टेक्निकल एनालिसिस स्टडी करते हैं और आपके साथ वो शेयर करते हैं। और आप देखो फिर से आज मैजिकली मार्केट ने सेटअप पे वर्क किया। डिटेल में इंट्राडे मार्केट में डिस्कस करेंगे एंड अब ओवरऑल कल के लिए क्या सेटअप है, क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स है और कल आप कैसे ट्रेड्स बना सकते हैं, सारी चीजों की डिटेल में बात करेंगे। बहुत ही मजेदार वीडियो होने वाली है। लेकिन सबसे पहले चैनल पे नए हैं, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि डेली आप ऐसे वीडियो मिस ना करें। चलिए एनालिसिस पार्ट पे आते हैं। सबसे पहले बैंक निफ्टी की बात करते हैं। अब देखिए क्या हुआ मार्केट में, रैली जरूर आई लेकिन रैली में ऐसा नहीं कि कोई रैंडम मूव्स आए, लेवल्स ने वर्क नहीं किया। आप प्योरली देखिए मार्केट में क्या होता है। सबसे पहली चीज, थोड़ा जूम आउट अगर हम करेंगे तो हमने वीकेंड पे डिस्कस क्या किया था। हमने वीकेंड पे आपको बताया था कि ये देखो मार्केट में स्ट्रेंथ है, मार्केट एक तो हर बार न्यू हाई बना रही है और प्रीवियस लो को कभी भी ब्रेक नहीं कर रही है, हर बार एक न्यू हायर लो बन रहा है। कंटिन्यूस स्ट्रेंथ दिख रही है मार्केट में, चाहे बहुत बड़ा अपमूव ना आ रहा हो लेकिन मार्केट में वीकनेस बिल्कुल भी नहीं है। मार्केट प्रीवियस सपोर्ट से पहले ही बाउंस कर जाती है हर बार, तो मार्केट में प्योर स्ट्रेंथ है। मार्केट में यहाँ से रैली एक्सपेक्टेड है। अगर मार्केट को बेरिश होना है तो ट्रेंड लाइन के बिलो मार्केट आएगी, सिर्फ तभी बेरिश होगी। अभी करंट डाटा तो यही दिखा रहा है कि मार्केट में गजब की स्ट्रेंथ है और वही आपको आज देखने को मिला। प्योर स्ट्रेंथ दिख रही है आपको, हाई भी न्यू बना रही है मार्केट, कंटिन्यूस रैली देखने को मिल रही है। क्लियरली ये डिस्कस किया था, समझ आया होगा। तो आज आपने उसी के अकॉर्डिंग ट्रेड्स बनाए होंगे। इंट्राडे देखो क्या हुआ, जूम कर लेते हैं। पहले हो सकता है किसी ने वीकेंड वाली वीडियो ना देखी हो, इसलिए मैंने दोबारा आपको दिखा दिया कि कहाँ से ये ट्रेंड लाइन बनी है और क्यों हम बुलिश थे मार्केट में। अब देखिए गैप अप ओपनिंग हुई आज, लेकिन बुलिश मार्केट में ऐसा नहीं कि कहीं से भी मूव्स आ रहे हैं। गैप अप ओपनिंग के बाद मार्केट 43,850 जो लेवल आपको ऑलरेडी बताया था वहां दो बार रेजिस्टेंस फेस करती है। मॉर्निंग में ओपनिंग के बाद भी वहां से डिप आया, सेकंड टाइम भी बाउंस में एग्जैक्टली उसी लेवल से दोबारा डिप आता है मार्केट में। तो लेवल्स परफेक्टली वर्क कर रहे हैं, स्ट्रेंथ है, लेकिन स्ट्रेंथ में अच्छी एंट्री बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। अब इंट्राडे भी पूरा दिन नोटिस करो ना मार्केट क्या कर रही है। ये मॉर्निंग में लो बना है, पूरे दिन में ये लो दोबारा ब्रेक नहीं हुआ। उसके बाद यहाँ एक अच्छा डिप आया, ये लो बना है, उसके बाद ये लो कभी ब्रेक नहीं हुआ।
ये लो बना है, ठीक है, थर्ड लो यहीं पे बना है ना, इसके बाद तो कंटिन्यूस रैली आ रही है, कोई डिप आया ही नहीं है। रैली के बाद जो डिप आया वो यहाँ लो बना, ये भी प्रीवियस लो से हायर है। तो कंटिन्यूस स्ट्रेंथ दिखा रही है मार्केट, लेकिन बस आपको इन चीज़ों को एनालाइज करना आना चाहिए तो आप अच्छे ट्रेड्स बना सकते हैं। स्ट्रेंथ थी मार्केट में। हाँ, आज भी कोई ऐसा जैकपॉट मूव नहीं आया है कि बहुत बड़ी कोई रैली आ गई है, लेकिन slowly market upside at least move कर रही है। एटलीस्ट आपको ये पता है कि आपको डाउन साइड के ट्रेड्स नहीं बनाने हैं। सिंपली फाइनली यहाँ भी हमें 43,850 का ब्रेकआउट मिला और एक रैली देखने को मिली, और यहाँ भी रैली देखने को मिली। अब रैली में इंपॉर्टेंट चीज़ क्या हुई है कि हमारी क्लोजिंग 43,850 के अबव आई है। ये एक बहुत ही पॉजिटिव साइन है और ट्रेंड लाइन को तो हम होल्ड कर ही रहे हैं। ये एक सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है जो क्लियर मार्केट में स्ट्रेंथ दिखाती है। अब जो मार्केट है वो बाय ऑन डिप्स की है, यहाँ से फर्दर रैली ही एक्सपेक्टेड है। और रैली में मैंने आपको एक टारगेट भी दिया था 44,160 तक हम इजीली रैली कर सकते हैं मार्केट में, और वही रैली मार्केट को यहाँ से कंटिन्यू करनी चाहिए। इंट्राडे अगर निफ्टी की बात करें, निफ्टी में क्या हुआ, वहाँ इससे गजब की स्ट्रेंथ थी। अगर आप निफ्टी का चार्ट देखें, देखो मॉर्निंग में यहाँ भी ऑलमोस्ट लेवल पे ओपनिंग 19850 लेवल पे ओपनिंग, मॉर्निंग में डिप आता है, डिप में मार्केट कहाँ सपोर्ट ले रही है, exact level 19800, perfectly pin point level पे मार्केट ने सपोर्ट लिया। फिर ये रैली शुरू होती है दोबारा, एग्जैक्ट लेवल पे रिवर्सल, बाउंस बैक। वीकेंड पे हमने बहुत क्लियरली क्या डिस्कस किया था, हमारे लिए जो निफ्टी में मेजर रेजिस्टेंस लेवल है ना वो 19850 है। ये अगर ब्रेक होगा तो मार्केट में गजब की रैली आएगी, एक बड़ा अपमूव आएगा, सडन रैली आएगी, और एग्जैक्टली वही हुआ है। ब्रेक हुआ लेवल, कंफर्मेशन, और उसके बाद डे एंड में बहुत सडन रैली। मॉर्निंग में तो मार्केट रेंज में है, फिर से लग रहा है क्या रेंज बाउंड डे हो सकता है। तो अगर यहाँ पेशेंस के साथ वेट कर रहे थे ना ट्रेड का, तो ट्रेड दिया जरूर है मार्केट ने, चाहे बिल्कुल डे एंड में दिया है जब ये ब्रेकआउट मिला है, लेकिन मिला है वो ब्रेकआउट और उसके बाद गजब की रैली आई है और अच्छा अपमूव आया है। होप आपने अच्छे ट्रेड्स यहाँ भी बनाए होंगे, क्योंकि क्लियर डिस्कशन थी। 19850 एक बहुत ही मेजर रेजिस्टेंस है, और ना सिर्फ इंट्राडे, बार बार वीडियो पे मैंने आपको बताया था ये एक पोजिशनल रेजिस्टेंस भी है। अगर ब्रेक करेगी मार्केट तो एक यहाँ से सडन रैली इंट्राडे में भी एक्सपेक्टेड है और पोजिशनली भी हम बुलिश हो जाएंगे, और वही एग्जैक्टली हुआ है मार्केट में। तो अच्छा दिन रहा होगा इंट्राडे। अब डायरेक्टली कल के लिए डिस्कस कर लेते हैं। देखिए इमीडिएट लेवल्स, सपोर्ट 19850 और मोस्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट है अभी। पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल था, लेकिन रोल रिवर्सल, जैसे ही कोई लेवल ब्रेक हो जाता है उसका रोल रिवर्स हो जाता है। रोल रिवर्सल का क्या मतलब है, अगर कोई लेवल पहले रेजिस्टेंस था, जैसे यहाँ पे ये पहले रेजिस्टेंस था, ब्रेक होने के बाद ये मोस्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन जाएगा। एग्जैक्टली अब ये हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। उसके बिलो 19800। अपसाइड की बात करें 19,900, 19,940 and 20,000 level, psychological level. फिर से मार्केट यहाँ तक रैली कर सकती है। जो मार्केट स्ट्रेंथ दिखा रही है उससे पता लग रहा है। और हम आपको पहले से सारी चीज़ें एनालाइज करके बता रहे हैं। वीकेंड वाली वीडियो जिन लोगों ने देखी होगी ना, आपने बहुत कुछ लर्न किया होगा एंड आपको क्लैरिटी मिली होगी किस डायरेक्शन में मार्केट मूव कर सकती है, किस लेवल के पास आ रही है मार्केट धीरे धीरे। हमारा वही मैजिकल लेवल जहां टॉप से हमने रिवर्सल कैच किया था, फॉल कैच किया था, 20,150 लेवल उन लोगों को जरूर याद होगा जो लोग हमें पहले से फॉलो कर रहे हैं, क्योंकि ये मैजिकल टॉप 20,150 का हमने बहुत रिसर्च से आपको बताया था, पूरी रिसर्च शेयर की थी और आपने देखा क्या मैजिकली उस लेवल ने वर्क किया। अब फिर से धीरे धीरे उस लेवल की तरफ हम आ रहे हैं। तो एग्जैक्टली कल के लिए अगर सेटअप की बात करें, ट्रेड्स की बात करें, कोई भी डिप 19,850, ये डिप आपको बाय करना चाहिए। यहाँ से दोबारा रैली एक्सपेक्टेड है मार्केट में। सिंपल है, पहले इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस था, अब सपोर्ट है, यहाँ तक कोई डिप आएगा वो डिप आपको बाय करना चाहिए। अप साइड 19,900 के आसपास क्लोजिंग आई है। इस लेवल के भी अगर मान लो डिप ना आए तो ऐसा नहीं है कि डिप में ही ट्रेड बनेगा बुलिश, नहीं, मार्केट डायरेक्टली अप मूव कर रही है तो भी बुलिश ट्रेड है। मार्केट 19,900 के अबव है या इसका ब्रेकआउट दे रही है तो भी मार्केट हमारे लिए बुलिश है। फर्दर रैली एक्सपेक्टेड है। 19,940 पहला टारगेट और उसके बाद 20,000 नेक्स्ट टारगेट। बेयरिश ट्रेड अब हम तब तक नहीं बनाएंगे जब तक मार्केट 19,850 के बिलो नहीं जाती है। जब तक मार्केट इसके अबव है, मार्केट बाय ऑन डिप्स की है हमारे लिए, इंट्राडे भी पोजिशनली भी। सिर्फ यहाँ से बुलिश मार्केट दिखती है और इस पूरे सिनेरियो का स्टॉप लॉस रहेगा ये लेवल, इसके बिलो क्लोजिंग आएगी कभी तो ये सिनेरियो चेंज होगा। अभी कंटिन्यूस मार्केट हमारे लिए बुलिश है। निफ्टी में हमने सिर्फ बुलिश ट्रेड्स की बात की है, बेरिश ट्रेड हमारे लिए नहीं है जब तक मार्केट 19,850 के अबव है। अब ये पता लग रहा है चार्ट्स पे। ऑप्शन चेन क्या बता रही है, एक बार ऑप्शन चेन भी देख लेते हैं निफ्टी की। चलिए निफ्टी की ऑप्शन चेन पे आते हैं। डाटा क्या बता रहा है, 19,900 के जस्ट बिलो क्लोजिंग आई है, यहाँ पे ऑलमोस्ट सिमिलर हुआ है call and put side, exactly same हुआ है, 1,48,000 call side put side 1,47,000, almost same हुआ है। तो ना सपोर्ट है ना रेजिस्टेंस है। सपोर्ट कहाँ मिल रहा है? सपोर्ट वही मैजिकल लेवल 19,850। क्यों? पुट साइड 1,37,000 हुआ ही है, इंट्राडे में 1 लाख का हुआ ही ऐड हुआ है, गजब की पोजीशंस बनी है। और कॉल साइड 60,000, तो गैप मोर देन 75,000 हुआ का है। तो क्लियर कट कल के लिए सपोर्ट मेजर, इनफैक्ट इस पूरे वीक के लिए, इस एक्सपायरी के लिए 19,850 एक मेजर सपोर्ट लेवल है। ठीक है, कोई भी डिप इसके आसपास बाय करो, यहाँ से दोबारा बाउंस बैक एक्सपेक्टेड है। रेजिस्टेंस की बात करें, रेजिस्टेंस 20,000 पे है, जो क्लियर रेजिस्टेंस दिखती है। 2,13,000 हुआ है कॉल साइड, पुट साइड 54,000, तो मोर देन 1.5 लाख का गैप है, तो मेजर रेजिस्टेंस 20,000 पे है। ये सिंपल रेंज है कल के लिए भी और इस एक्सपायरी के लिए भी निफ्टी की क्लियरली डाटा बुलिश साइड ही है और ओवरऑल ये मार्केट की रेंज है, बाय ऑन डिप्स की मार्केट है। निफ्टी की बात हो गई, बैंक निफ्टी देख लेते हैं। बैंक निफ्टी देखो, यहाँ तो बहुत क्लियरली पहले ही बताया था, जिन लोगों को नहीं पता है ना यार क्यों मार्केट बुलिश है, ये लोअर हाइज क्या होते हैं, हायर हाइज क्या होते हैं, ट्रेंड कैसे बन रहा है, ये पैटर्न क्या है, वीकेंड वाली वीडियो जाके देखो तो सही, सब कुछ समझ आएगा और बहुत कुछ लर्न करोगे। फ्री में चीज़ें वो बता रहा हूँ जो लोग पेड में भी नहीं बताते, बहुत कुछ सीखोगे। वीकेंड वाली वीडियो जाके देखो, बैंक निफ्टी की स्पेशली वीडियो जाके देखो, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा वहां से, और ट्रेंड लाइन भी मिल जाएगी आपको, ये जो ट्रेंड लाइन है। अब कल के लिए अगर डायरेक्टली सेटअप की बात करें, देखो इमीडिएट 43,850 इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि आज रेजिस्टेंस का भी वर्क किया है, रेजिस्टेंस ब्रेक हो गई तो सपोर्ट बन गया। उसके बाद मेजर सपोर्ट 43,700 है। क्यों है मेजर? लेवल मेजर नहीं है, मेजर बनता है क्योंकि यहाँ ट्रेंड लाइन का भी लेवल आ रहा है, ऑलमोस्ट 690 पे ऑलमोस्ट ट्रेंड लाइन का लेवल आ चुका है, इसीलिए ये मेजर सपोर्ट है। अपसाइड रेजिस्टेंस 44,000, उसके बाद जोन है 44,160 से 200। यहाँ मार्केट एक बार ज़रूर स्ट्रगल कर सकती है क्योंकि ये हमारा एक पोजिशनल लेवल भी है बैंक निफ्टी में। जब आप वीकेंड वाली वीडियो देखोगे तो आपको वहां समझ आएगा। सेटअप की बात करें, यहाँ हम बेयरिश तब तक नहीं होंगे मार्केट में जब तक मार्केट इस ट्रेंड लाइन के बिलो ना जाए। जब तक मार्केट ट्रेंड लाइन के अबव है, मार्केट हमारे लिए बुलिश है। बाय ऑन डिप्स की है, डिप्स आएंगे तो भी बाय करने, अपसाइड मार्केट जाएगी तो भी रैली एक्सपेक्टेड है। यानी सेटअप क्या कहता है, डिप आए 43,850 मार्केट होल्ड करे तो भी रैली एक्सपेक्टेड है, वहां से बाउंस बैक एक्सपेक्टेड है, टारगेट होगा 44,000 और उसके बाद ये जोन। बड़ा डिप आ जाए 43,700 तक, इस लेवल को मार्केट होल्ड करे तो भी रैली एक्सपेक्टेड है, तो भी डिप को बाय करना है तो भी बाउंस बैक एक्सपेक्टेड है, फिर से अपसाइड लेवल्स टारगेट होंगे। और डिप ना भी आए, मार्केट डायरेक्टली अप मूव करने लगे, 44,000 का ब्रेकआउट दे तो भी रैली एक्सपेक्टेड है, टारगेट फाइनल ये जोन ही रहने वाला है। सिंपल क्लियर सेटअप है। बेरिश ट्रेड कब बन सकते हैं, फॉल कब आ सकता है मार्केट में, जब ये trend line lower side break होगी तभी आपको सोचना है कि मार्केट में कोई फॉल आने वाला है, या फिर अगर आपको बेरिश ट्रेड्स बनाने हैं तो वो सिर्फ तभी बनाने हैं जब मार्केट इस ट्रेंड लाइन को लोअर साइड ब्रेक कर देगी, और फिर ब्रेक करने के बाद टारगेट होंगे 43,500 एंड 43,350। ये सिंपल क्लियर कल के लिए निफ्टी बैंक निफ्टी का सेटअप है, होप क्लियर है। और नेक्स्ट डे हमारी मंथली एक्सपायरी भी है, निफ्टी बैंक निफ्टी स्टॉक्स सबकी एक्सपायरी है, तो ध्यान से पोजीशंस को कैरी करें, कोशिश करें कि अवॉइड ही करें कैरी करना। लोग प्रॉफिट तो देखते हैं कि सडनली आपके डायरेक्शन में मार्केट खुल गई तो बड़ा प्रॉफिट होगा, लेकिन ये पूरा कैपिटल भी ले जाती है। तो बहुत कम कैपिटल से या तो पोजीशन कैरी करें या ना करें, स्पेशली एक्सपायरी वाले दिन और स्पेशली मंथली एक्सपायरी के लिए, ठीक है। तो होप निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों का ही सेटअप क्लियर है। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कर दें, एंड चैनल पे नए हैं, डेली ऐसा मैजिकल सेटअप मिस नहीं करना चाहते, ऐसी लर्निंग्स मिस नहीं करना चाहते, तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।